Interrogative pronoun, interrogative pronoun प्रश्नवाचक सर्वनाम। ऐसे सर्वनाम, ऐसे प्रोनाउन शब्द जिनका प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है। Interrogative pronoun वह सर्वनाम है जिनका प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो प्रश्न पूछने के लिए तो जितने भी प्रश्नवाचक शब्द हैं सबका प्रयोग किया जाता है। और प्रश्नवाचक शब्द पता होंगे ग्यारह हैं, सभी ग्यारह शब्दों का प्रयोग क्वेश्चन के लिए ही किया जाता है। एक ऐसा pronoun, a pronoun which use to asking a question is called interrogative pronoun. Point number one देख लेते हैं क्या है। हु का प्रयोग व्यक्तियों के लिए, हाँ बिल्कुल, हु का प्रयोग, who means वह है, यानी होता है कौन। क्या होता है? कौन। और जवाब में वह आता है और who means वह होता है। ठीक है, interrogative में तो हु का अर्थ होता है कौन, और जब यही relative pronoun बनता है तो who means हो जाता है जो, और who means वह है, ऐसे अर्थ होते हैं। ठीक है, हु और हु का ऑब्जेक्टिव केस होता है हुम, और हु का पजेसिव केस होता है हुज। अगर हम कहते हैं यह किताब किसकी है, हुज बुक इज दिस, तुमने किसे पीटा, to whom did you beat, ठीक, ऐसे यूज किया जाता है। क्वेश्चन तो पूछ ही रहे हैं, लेकिन पुरुषों के लिए हु, हुज, हुम का प्रयोग करना चाहिए। विच का प्रयोग भी पुरुषों के लिए हो जाता है। कौन सा लड़का शरारत कर रहा है, which boy is making a mischief, हाँ ऐसे हो जाता है, तो विच का प्रयोग हो जाता है। यहाँ क्या करें, हु का प्रयोग व्यक्तियों के लिए किया जाना चाहिए, विच का प्रयोग व्यक्तियों, वस्तुओं या जानवरों के लिए, सबके लिए हो जाता है विच का प्रयोग। ठीक है, जबकि व्हाट का प्रयोग बस सामान्यतः वस्तु के लिए होता है, सामान्यतः, सामान्यतः वस्तु के लिए किया जाता है। किसका? व्हाट का। व्हाट क्या, ठीक, ये होता है। तो ये क्वेश्चन वर्ड जो है वो आपको शायद याद ही होंगे। What means क्या होता है, वाई मीन्स क्यों होता है, वेयर मीन्स कहाँ होता है, when means कब होता है, सारे क्वेश्चन वर्ड याद कर लीजिए। यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट समझ लेते हैं। What is this, What is this, who are you, ठीक है, सभी यहाँ पर interrogative कर दिए गए हैं, सब में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। हुज is this book, ये किसकी किताब है, हुज is this book या हुज बुक is this, ठीक, इस तरह से interrogative pronoun का प्रयोग किया जाता है और interrogative pronoun का प्रयोग सिर्फ प्रश्न पूछने के लिए ही किया जाना चाहिए। अगला समझ लेते हैं relative pronoun, पर छोटा वाला पॉइंट होगा वो वाला चाहिए। relative pronoun संबंधवाचक सर्वनाम। relative pronoun जो interrogative pronoun होता है उसके कुछ शब्द जैसे who, whose, whom, ठीक है, भी शब्द ले सकते हैं, लेकिन who, whose, whom पर ज्यादा फोकस करना होगा आपको, क्योंकि ये relative pronoun के मुख्य अंग हैं, मुख्य शब्द हैं। relative pronoun वह सर्वनाम है जिसका प्रयोग किसी संज्ञा से संज्ञा से संबंध प्रकट करने के लिए किया जाता है। किसी नाउन शब्द से संबंध बताना होता है, उसे बोलते हैं relative pronoun शब्द। ये शब्द प्रश्नवाचक, हाँ प्रश्नवाचक शब्द ही होते हैं, लेकिन ये एज ए कंजक्शन के रूप में आते हैं। जिस नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बतानी होती है, जिससे संबंध बताना होता है, इन प्रश्नवाचक शब्दों को उसके करीब में लिखा जाता है, उसके करीब में लिख दीजिए, ठीक है। ये प्रश्नवाचक शब्द लगने से चूँकि relative pronoun होते हैं, interrogative क्वेश्चन वर्ड होते नहीं है, ये जो वाक्य interrogative हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है, बल्कि ये संबंध बताते हैं। इसका आप अर्थ समझें यहाँ से और यहाँ तक। I know the man, मैं उस आदमी को जानता हूँ। द का अर्थ वह या उस होगा। I know the man who came here yesterday, जो यहाँ आया था। जबकि interrogative होगा तो हु का अर्थ कौन होता है, ठीक है, कौन होता है, ये अंतर रहता है relative pronoun में। I know the man who came here yesterday. दूसरा, here is the boy, यहाँ पर द जोड़ सकते हैं। Here is the boy who is my friend, जो जो लड़का है वही मेरा दोस्त है। हु का अर्थ जो, ठीक है, ये जो लड़का है वही मेरा दोस्त है। Those whom, जिसको the gods love, भगवान प्रेम करते हैं, जिसको भगवान प्रेम करते हैं, दोज वो लोग जिन्हें भगवान प्रेम करते हैं वो लोग जल्दी मर जाते हैं, ठीक है, ये अर्थ इसका हो रहा है। The boy, the boy who Who works hard, वो लड़के, वह लड़का जो कठिन परिश्रम करता है, मस्ट सक्सीड, मस्ट सक्सीड, अवश्य ही सफल हो जाता है। तो आप देखेंगे जो भी रिलेटिव वर्ड दिया जा रहा है, वो relative pronoun जो भी दिया जा रहा है वो शब्द के करीब में रखा गया है जिसके बारे में चर्चा की गई है। ये होता है relative pronoun. तो interrogative और रिलेटिव अच्छे से समझ में आ गया होगा, उम्मीद करते हैं। अगली मुलाकात अगले वीडियो में करेंगे। नमस्कार।